नमस्कार, आज हम बनाएंगे मुर्मुरे की पैनकेक, अगर आप सुबर साम के नास्ते में कुछ आसान बढ़िया सा नास्ता बनाना चाहते हैं, तो मुर्मुरे के इस नास्ते को आप घर पर आसानी सी बना सकते हैं, मुर्मुरे के यह नास्ता अगर आप घर पर बनाएंगे तो इसको सभी बहुत पसंद करेंगे क्योंकि यह नास्ता खानें बहुत इस्वादिश होता है तो चलिए हम नास्ता बनाना शुरू करते हैं नास्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पाद दो कब मुर्मुरा लिया है तो सबसे पहले हम मुर्मुरे को पानी डाल कर साप करेंगे इससे मुर्मुरे थोड़े गीले हो जाएंगे और इसे पिसने में आसानी होगे मुर्मुरे को हमने पानी साप कर लिया है अब इसे हम छन्निम डाल कर छान लेते हैं जिससे जो इश्ट्रब पानी है वो पतीलेब निकल जाए पूरे मुर्मुरे को हमने पानी स्छान लिया है अब इसी तरह मुर्मुरे को साइड में रख देते है अब एक बावल में हम डालेंगे एक कप सूजी इसके बाद इसमें हम आधा कप फेटी हुई दही डालेंगे द अब इस सूजी थोड़ा सूखा लग रहा है तो इसलिए हम इसमें थोड़ा स्पानी डाल कर मिलाएंगे सूजी म हमने दही अच्छे सी मिला लिया है अब इसको हम 5 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं जिससे सूजी फूल जाएं यहां पर हमने एक कटा हुआ कच्चा आलू लिया है आलू को हमने छोटे छोटे पीस में काटकर पाने से सापकर लिया है इसे हम जार्म डालेंगे इसके बाद आब इसमें हम मुर्मुरे को डालेंगे पूरे मुर्मुरे को हम जार्म डाल देते हैं अब इसमें हम थोड़ा पांच मिनटे के बाद सूजी यहां पर अच्छे सफूल गया है तो अब इसको भी हम जार्म डालकर पीसेंगे पूरे सूजी को हम जार्म डाल देते हैं अब इसमें हम लगभाग आधा कफ पानी डालकर पीश लेते हैं सूजी हमने पीस लिया है अब उसी बावल में हम इसको भी निकाल लेते हैं अब मुर्मुरे में हम सूजी को अच्छे समिला लेते हैं तब इसमें हम बाकिक चीजों को डालेंगे आप देख सकते हैं पाइन केक के लिए हमने इतना गढ़ा बैटर बनाया है अब इसमें हम डालेंगे एक बारी कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर, एक कटा हुआ सिमला मिर्च, थोड़ा से कटा हुआ पालक डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चमच चाट मसाला, एक छोटी चमच नमक स्वात के अंसार, एक छोटी चमच कद्दू कस किये हुआ अधरक, और एक छोटी चमच कूटी हुई लाल मिर्च को डालेंगे अब सारे चीजों को हम बैटर में अच्छे से मिला लेते हैं इसमें अब पानी हम नहीं डालेंगे क्योंकि इस नाज्टे के लिए हम थोड़ा गाढ़ा बैटर बना रहे हैं जब बैटर गाढ़े रहेंगे तो पाइन के अच्छा बनेगा तीखा आप अपने हिसाफ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो मिर्च कम डालें सारे चीजों को हमने अच्छे से मिला लिया है लेकिन अभी बैटर पूरी तरस तयार नहीं है अब इसमें हम तड़का लगाएंगे तड़का के लिए हम पाइन में दो छोटी चमज तेल डालकर गरम कर लेते हैं तेल गरम हो चुका है अब इसमें हम एक छोटी चमज राई डालेंगे और एक छोटी चमज जीरा डाल देते हैं अब जीरा राई को अच्छे स्चटका लेते हैं जिससे राएम कच्चा पर न रहें, राए और जीरा अच्छे से भून गए हैं, अब इसमें हम थोड़ा से करी पत्ता डाल कर भूनेंगे, करी पत्ता को हम केवल हलका से भूनेंगे, अब ये तड़का पूरी तरस तयार हैं, अब इसे हम बैटर में डाल कर मिलाएंगे, तड़का को हम बैटर में अच्छे से मिला लेते हैं, तड़का हमने बैटर में अच्छे से मिला दिया है, अब इसमें हम एक पाउज इनो डाल कर मिलाएंगे, इससे नास्ता जो है फुला फुला बनेगा, आप चाहें तो इनो की जगा बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर बेकिंग सोडा डाल रहे हैं, तो ज्याद अब इसका हम पायन केक बनाएंगे, पायन केक बनाने इस पहले पायन में थोड़ा स्टेल लगाएंगे, पायन गरम हो गया है, अब इसमें हम थोड़ा से बैटर डाल कर फैलाएंगे, जितना बड़ा पायन है, उसी के बराबर हम बैटर डाल कर फैला देते हैं, अब पायन को हम 2-3 मिनट के लिए ढख देते हैं गयस को हमने इदम धीमा किया है लगभग 3 मिनट बाद हम ढखकन हटा कर देख लेते हैं आप देख सकते हैं पाइन के अच्छे से फूल गया है यानि कि ये नीचे से सिख गया है तो पलटने से पहले इसके किनारे से हम थोड़ा स्टेल लगाएंगे अब इसे हम पहले थालिक उपर निकालेंगे इसके बाद इसके उपर से हम पाइन लगाकर पलट लेते हैं एक तरफ से सुनः रंग में अच्छे सिख गया है अब इसे हम फिर से 2-3 मिनट के लिए ढखक कर पकाएंगे जिससे दुसरी साइड भी सिख जाएं लगबग 3 मिनट बाद फिर से हम इसे देख लेते हैं आप देख सकते हैं यह दूसरी तरफ भी सिख गया है यानि कि पहला पाइन केख हमारा बनकर तयार हैं तो अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं इसी तरह हम और भी पाइन केख बना लेते हैं अगर आपके पास इस तरह के छोटा पाइन नहीं है तो आप इस नास्ते को नाने श्टिक तवे पर भी बना सकते हैं या फिर आपके पास अप्पे पाइन हैं तो उसमें भी आप बना सकते हैं एक नास्ते को पकाने में 5-6 मिनिट लग जाते हैं आप इस नास्ते को जब भी बनाएं तो इसे धीमी आज पर पकाएं क्योंकि धीमी आज पर ये अंदर तक अच्छे सपक जाएंगे अब इसको भी हम पहले थालिब निकाल लेते हैं फिर पाइन लगाकर पलट लेते हैं और फिर से इसको हम ढखकन लगाकर पकाएंगे ये भी दोनों तरफ से अच्छे सिख गया है अब दूसरा पाइनकेक हमारा बनकर तयार है इसे भी मूसी पिलेट में निकाल लेते हैं इसी तरह से हम पूरे बाटर का पाइनकेक बनाएंगे एक एक करके हमने पूरे बाटर का पाइनकेक बना लिया है उतने बाटर में हमने चार पीस पाइनकेक बनाया है तो आप भी इस तरह से मूर्मूरे का पाइनकेक घर पर बहुत ही असानी से बना सकते हैं इस नास्ते को आप हरी चटनी, मुंफली चटनी या फिर टोमाटो और किसी भी मौसम में बना सकते हैं क्योंकि मूर्मूरे और सूजी मार्केट हमेशा मिल जाते हैं तो आप इस नास्ते को जब चाहे तब बना सकते हैं